नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का special guru ji यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, rci की ऑफिशियल वेबसाइट पर अभी कुछ दिनों पहले यहाँ पर दो नोटिस डाले गए हैं। हालांकि ये दोनों नोटिस ही बहुत पुराने हैं, लेकिन rci ने इनको दोबारा से अपनी वेबसाइट पर अपलोड किया है। ये नोटिस दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जिसमें बहुत इंपॉर्टेंट जानकारी दी है ऐसे सभी कैंडिडेट के लिए जो special education फील्ड में आना चाहते हैं या फिर special education फील्ड में पहले से ही हैं और उनको ये जानकारी नहीं पता। तो आज की इस वीडियो में इसी जानकारी के बारे में बात करना चाहते हैं। ये दोस्तों लेटर है 2009 का, ये लेटर है जो कि rci ने 2024 में अभी मई के महीने में ही अपनी वेबसाइट पर अपलोड किया है। इस लेटर का टॉपिक है दोस्तों BA and BEd general education and PGPD course equivalent to BEd special education. तो दोस्तों यहाँ पर क्लैरिफिकेशन दिया गया है rci के द्वारा कि जो बीएड जनरल या फिर बीए प्रोग्राम होता है या पीजीपीडी कोर्स होता है, ये जितने भी कोर्स होते हैं क्या ये b.ed special education के बराबर होते हैं या फिर नहीं, या फिर दूसरे तरीके से अगर बोलें कि ये जो कोर्स हैं बीएड जनरल वो b.ED स्पेशल के बराबर किस तरीके से माना जा सकता है या किस तरीके से b.ED स्पेशल के बराबर वैलिड हो सकता है। इसी का क्लैरिफिकेशन इस लेटर में दिया गया था, जो आज की डेट तक जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ तब भी वैलिड है और जब तक rci के द्वारा कोई और बदलाव नहीं किया जाता नोटिस में तब तक यही नॉर्म्स और यही गाइडलाइंस वैलिड मानी जाएंगी। यहाँ पर इसका जो आंसर दिया गया है इस नोटिस में rci के द्वारा बताया गया है, This is to inform you that the following courses और combination of courses are equivalent to B.Ed special education. यानी यहाँ पर rci ने कुछ कोर्सेज के कॉम्बिनेशन बनाए हैं और बोला है कि अगर आपके पास इन कॉम्बिनेशन में कोर्सेज आपने कर रखे हैं तो आपका जो कोर्स है वो b.ED स्पेशल के बराबर माना जाएगा। इसमें सबसे पहली जो बात बोली गई है B.Ed in general education with post graduate professional diploma in special education, जिसे पीजीपीडी special education कहते थे। यानी अगर किसी कैंडिडेट ने बीएड जनरल कर रखा है, चाहे ओपन से करा है चाहे प्राइवेट करा है, और भारत की किसी भी मान्यता प्राप्त एनसीटीई मान्यता प्राप्त यूनिवर्सिटी या कॉलेज से बीएड जनरल का कोर्स पूरा कर रखा है, अगर वो post graduate professional diploma in special education कर लेता है तो उसकी जो बीएड जनरल है वो b.ED स्पेशल के बराबर मानी जाएगी। और जब भी भारत के किसी भी राज्य में b.ED स्पेशल के बेस पर नौकरी निकलेगी तो उसकी जो बीएड जनरल है पीजीपीडी कोर्स जो special education में वो करेगा उसको साथ लगा करके उसकी बीएड जनरल b.ED स्पेशल के बराबर हो जाएगी। हालांकि दोस्तों यहाँ पर जितने भी नए कैंडिडेट हैं उनके लिए एक बात और बताना चाहता हूँ, ये जो कोर्स है पीजीपीडी special education ये 2014-15 से बंद हो चुका है। उससे पहले तक ये कोर्स चलता था। आज की डेट में पीजीपीडी special education कोर्स पूरे भारत में बंद हो चुका है। rci द्वारा कहीं पर भी ये कोर्स नहीं चलाया जाता।
लेकिन और भी रास्ते हैं, अगर आपने बीएड जनरल कर रखा है तो उसको बीएड स्पेशल आप किस तरीके से बना सकते हैं। आगे बात करते हैं डीएससी, जिसका आज की डेट में नाम डिप्लोमा इन special education, जिसे डीएड एससी कहते हैं। डिप्लोमा इन special education या diploma in education special education with BEd in general education, यानी अगर किसी कैंडिडेट ने बीएड जनरल कर रखा है और अगर वो डिप्लोमा स्पेशल, जो कि आज की डेट में भी चलता है कोर्स, दो साल का special education का कोर्स है, जिस जो कि आप सभी को पता है कि डिप्लोमा स्पेशल चलाया जाता है rci द्वारा मान्यता प्राप्त कोर्स। अगर आपने बीएड जनरल के साथ डिप्लोमा स्पेशल कोर्स कर लिया है तो आपकी जो बीएड जनरल है वो बीएड स्पेशल के रूप में वैलिड रहेगी। जब भी पूरे भारत के किसी भी राज्य में बीएड स्पेशल के बेस पर कोई भी जॉब निकलती है तो आपकी जो बीएड जनरल है उसके साथ आपने डिप्लोमा स्पेशल कर रखा है दो साल का, तो आपकी बीएड जनरल भी वहाँ पर स्पेशल बीएड मानी जाएगी, क्योंकि आपने स्पेशल डिप्लोमा कर रखा है। तो आज की डेट में जितने भी कैंडिडेट ऐसे हैं, अगर उन्होंने बीएड जनरल कर रखा है और वो चाहते हैं कि उनकी जो बीएड जनरल है वो बीएड स्पेशल कैसे कन्वर्ट हो या कैसे वैलिड मानी जाए, तो वो डिप्लोमा इन special education, जो कि rci द्वारा मान्यता प्राप्त रेगुलर कोर्स है, फुल टाइम कोर्स है, ये कोर्स ओपन से नहीं कराया जाता, रेगुलर कोर्स है, दो साल का special education डिप्लोमा, तो वो ये कोर्स कर सकते हैं। अगली जो चीज़ है यहाँ पर बताई गई है कॉम्बिनेशन में, senior diploma in teaching the deaf. अगर किसी व्यक्ति ने senior diploma in teaching the deaf ये कोर्स कर रखा है तो उस ये जो डिप्लोमा है senior diploma in teaching teaching the deaf, ये बीएड स्पेशल के बराबर माना जाएगा। अगली जो चीज़ है यहाँ पर secondary level teacher training course in visual impairment. तो यहाँ पर चौथी जो चीज़ बताई है, चौथा कोर्स बताया है senior level teacher training course in visual impairment. अगर किसी ने ये कोर्स कर रखा है तो ये कोर्स भी बीएड स्पेशल के बराबर माना जाएगा। अगला कोर्स है PG diploma course in special education mental retardation. अगर किसी ने पीजी डिप्लोमा कर रखा है मेंटल रिटार्डेशन में तो ये कोर्स भी बीएड स्पेशल के बराबर माना जाएगा। तो ये सारे कॉम्बिनेशन हैं जो rci ने बताए हैं और rci ने इसके बाद अभी तक कोई नोटिस नहीं निकाला है और यही पुराना नोटिस 2009 का नोटिस 2024 में मई के महीने में rci ने अपनी वेबसाइट पर अपलोड किया है। आप जाकर के वेबसाइट भी चेक कर सकते हैं, नोटिस एंड सर्कुलर के टैब में जाकर के आपको ये नोटिस वहीं पर मिल जाएगा। तो ये सारे कोर्सेज हैं जिससे बीएड जनरल को भी बीएड स्पेशल के बराबर बनाया जा सकता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट जानकारी है, जिनको नहीं पता थी उनके लिए जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। इसके साथ साथ एक और पुराना नोटिस है जो कि 2012 का ही है और ये नोटिस भी rci ने दोबारा से अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पर नोटिस एंड सर्कुलर के टैब में अपलोड किया है मई के महीने में 2024 में। यहाँ पर ये जो नोटिस है ये क्लैरिफिकेशन दे रहा है minimum requirement of RCI approved qualification for appointment of special education teacher. यानी rci ने यहाँ पर रिक्वायरमेंट बताई, बताई है कि special education टीचर की जॉब पाने के लिए आपके पास मिनिमम क्या क्वालिफिकेशन या क्या रिक्वायरमेंट आपको पूरी करनी पड़ेगी।
ये चीज़ें जानना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट को पता नहीं होता कि special education टीचर बनने के लिए उनको क्या कोर्स करना पड़ेगा या क्या क्वालिफिकेशन लेनी पड़ेगी। तो इसमें आपको आपके सारे सवालों का जवाब मिल जाएगा। This is to inform you that the council has developed the guideline for minimum requirement of RCI approved qualification for appointment of special education teacher. अभी आपको बताने वाला हूँ क्या क्या रिक्वायरमेंट है। कॉपी एंड क्लोज यहाँ पर लिखा है। These guidelines supersede previous circular order issued by the council and shall come into force with immediate effect. तो क्या क्या गाइडलाइंस है आप यहाँ पर देख सकते हैं कि लेवल यहाँ पर अलग अलग लेवल वाइज बता दिया गया है कि special education टीचर अगर अलग अलग लेवल पर लगते हैं, किसी भी भारत भारत के किसी भी राज्य की सरकार द्वारा वैकेंसी निकाली जाती है, तो क्या क्या रिक्वायरमेंट वहाँ पर राज्य सरकार को मांगनी चाहिए special education टीचर से अलग अलग लेवल पर। पहला लेवल प्री स्कूल, नर्सरी या प्ले स्कूल लेवल पर अगर special education टीचर की भर्ती निकलती है तो उसमें क्या कोर्स आपको या क्या क्वालिफिकेशन आपकी होनी चाहिए वो यहाँ पर लिखा है, आप यहाँ पर रीड कर सकते हैं। इसके बाद एलिमेंट्री, प्राइमरी या अपर प्राइमरी लेवल पर क्या क्या क्वालिफिकेशन आपके पास होनी चाहिए यहाँ पर और करके लिखा है, यानी इनमें से कोई भी एक शर्त अगर आप पूरी करते हैं तो rci के नियम के अनुसार आप एलिमेंट्री या प्राइमरी या अपर प्राइमरी लेवल पर special education टीचर लगने के लिए एलिजिबल माने जाएंगे। दोस्तों ये जो रूल्स हैं इनको रिक्रूटमेंट रूल्स कहते हैं, जो हर राज्य सरकार द्वारा अपने हिसाब से डिज़ाइन किए जाते हैं। इन रूल्स में और जो सरकार द्वारा, राज्य की सरकार द्वारा जब वैकेंसी निकाली जाती है, थोड़ा बहुत बदलाव हो सकता है क्योंकि राज्य सरकार द्वारा अपने हिसाब से नियमों में बदलाव किया जा सकता है, लेकिन बहुत ज़्यादा बदलाव आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो जो, जो भी राज्य, भारत का कोई भी राज्य अगर special education टीचर की कोई भी वैकेंसी निकालता है, चाहे वो प्राइमरी लेवल पर हो, चाहे वो प्री प्राइमरी लेवल पर हो, सेकेंडरी या फिर सीनियर सेकेंडरी लेवल पर, तो उसके जो नियम होंगे वो ही वैलिड माने जाएंगे, क्योंकि रिक्रूटमेंट एजेंसी वो राज्य सरकार है जो आपको नौकरी का एडवर्टाइजमेंट निकाल के दे रही है और जहां पर आप नौकरी लेंगे। rci द्वारा ये नियम एक सेंट्रलाइज नियम है जो हर राज्य सरकार इनको रेफरेंस के तौर पर फॉलो करेगी और अपने हिसाब से नियम डिजाइन कर सकती है। लेकिन बहुत ज़्यादा इसमें फेरबदल की गुंजाइश नहीं है क्योंकि rci की एक सेंट्रल बॉडी है और अंतिम जो निर्णय होगा वो rci के नियम के अनुसार ही होना चाहिए। यहाँ पर अगले जो लेवल बताया है सेकेंडरी और सीनियर सेकेंडरी लेवल पर graduate with BEd special education आपके पास होना चाहिए, या फिर जैसा कि मैंने आपको बताया अभी पिछले नोटिस में बीएड जनरल के साथ एक साल का डिप्लोमा इन special education. दोस्तों आज की डेट में जो special education डिप्लोमा होता है वो दो साल का होता है। किसी ज़माने में बहुत साल पहले यही डिप्लोमा एक साल का होता था। जिस तरीके से पहले बीएड भी एक साल की होती थी उसी तरीके से डिप्लोमा भी ये वाला एक साल का होता था। लेकिन आज की डेट में बीएड भी दो साल की हो गई है और डिप्लोमा स्पेशल भी दो साल का यहाँ पर चलता है।
बीएड जनरल के साथ दो साल का special education डिप्लोमा है तो भी वैलिड माना जाएगा। बीएड जनरल के साथ पीजीपीडी special education डिप्लोमा अगर है तो भी वैलिड माना जाएगा। ये डिप्लोमा आज की डेट में बंद हो चुका है, लेकिन जिसने 2014-15 से पहले या 14-15 तक ये कोर्स कर लिया था उनका आज भी ये कोर्स वैलिड माना जाएगा जॉब पाने के लिए, अगर वो बाकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पूरी करते हैं तो। इसी तरीके से बाकी सारी चीज़ें यहाँ पर अलग अलग कोर्सेज के नाम लिखे हैं। तो ये है दोस्तों rci के रिक्रूटमेंट रूल्स जो अभी तक वैलिड हैं। अभी तक इसलिए वैलिड हैं क्योंकि rci ने 2024 में ही ये नोटिसेस, जो भी दो नोटिस मैंने आपको पढ़ के बताए, पुराने नोटिस rci की वेबसाइट पर मई 2024 में ही यहाँ पर दोबारा से अपलोड किए गए हैं। तो दोस्तों ये थी जानकारी बीएड special education और special education vacancy में एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में। मुझे उम्मीद है आपको ये जानकारी अच्छे से समझ आ गई होगी। अगर आपके कोई भी डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। हम पूरी कोशिश करेंगे कि आपके सभी डाउट्स का सही से आंसर देकर आपके सभी क्वेरीज को सॉल्व कर पाएँ। दोस्तों ऑल इंडिया में special education और सभी प्रकार की टीचिंग वैकेंसी से जुड़ी ऑथेंटिक जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इसके साथ साथ हमारे चैनल की सभी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।